Bollywood actor Vicky Kaushal और Katrina Kaif अपनी शादी के करीब छह महीने पूरे होने के बाद भी लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। ऐसे में उनकी तस्वीरें और वीडियो लगातार वायरल होती रहती हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं FilmiBeat. वेल, बात करें अगर Vicky Kaushal की, तो Vicky Kaushal ने हाल ही में अबू धाबी में आईफा अवार्ड्स 2022 में शामिल हुए थे और इस दौरान एक्टर ने आईफा अवार्ड भी हासिल किया, जिसका जश्न मनाते हुए एक्टर काफी खुश नजर आए। इस बीच उन्होंने एक तस्वीर शेयर की जिसे देख फराह खान ने रिएक्ट किया है। जी हाँ, एक काफी अच्छा और फनी इंटरेक्शन जो है दोनों के बीच हुआ। फराह खान और Vicky Kaushal के बाद अब इस इंटरेक्शन में Katrina Kaif की भी एंट्री हो गई है, जो काफी ज्यादा फनी है, क्योंकि फराह खान को तो हम सभी जानते हैं कि वो कितनी मजाकिया हैं। तो बस इसी के चलते इस बार उन्होंने अपना टारगेट Vicky Kaushal और उनकी नई नवेली दुल्हन Katrina Kaif को बना लिया है। अब भाई विकी की और कटरीना की जितनी भी फोटोज और वीडियोज वायरल होती रहती हैं, उन्हें देखने के बाद उनके बेहद एक्साइटेड फैंस और भी बेकरार हो जाते हैं। और विकी और कटरीना अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी काफी एक्टिव रहते हैं। दोनों अक्सर फैंस को अपनी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ से रूबरू कराते रहते हैं। हाल ही में कपल ने फिल्म डायरेक्टर फराह खान के साथ एक मजाकिया पोस्ट शेयर किया है। इस दौरान बताया है कि विकी को कोई और मिल गया है। हालांकि कटरीना और Vicky Kaushal की फराह के दावों पर जो रिएक्शन सामने आया वो काफी ज्यादा मजेदार था। दरअसल Vicky Kaushal इन दिनों अपने किसी प्रोजेक्ट के सिलसिले में क्रोएशिया में हैं, जहां फराह खान भी मौजूद हैं। और आपको बता दें कि फराह अपने दोस्तों के साथ मस्ती मजाक के लिए जानी जाती हैं। इस बार फराह ने Katrina Kaif के साथ मजाक किया। क्रोएशिया से फराह ने विकी के साथ अपनी एक तस्वीर शेयर करते हुए कटरीना को टैग किया और मजाकिया अंदाज में कहा, सॉरी Katrina Kaif, विकी को कोई और दूसरी मिल गई है। इंस्टाग्राम पर शेयर किए गए इस पोस्ट पर फराह ने बैकग्राउंड में फिल्म कल हो ना हो का गाना कुछ तो हुआ है भी लगाया है। इस पोस्ट पर फैंस के भी रिएक्शंस मिल रहे हैं जो सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। फराह के इस टीजिंग वाले पोस्ट के बाद कटरीना ने भी ये सेम स्टोरी अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर शेयर की और उन्होंने लिखा है, you are allowed Farah Khan Kunder, और इसके साथ ही उन्होंने दो दिल भी लगाए हैं। वेल, तीनों के बीच ये फनी इंटरेक्शन इंटरनेट पर काफी वायरल हो रहा है। इनफैक्ट ये सेम स्टोरी Vicky Kaushal ने भी अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर रिपोस्ट की थी। विकी ने फराह की इस स्टोरी को रिपोस्ट करते हुए लिखा, we are just good friends. लगता है विकी अपनी बीवी को एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं और बता रहे हैं कि मैंने कुछ नहीं किया, मेरी कोई गलती नहीं है। वेल, मजाक का ये सिलसिला यहीं खत्म नहीं होता और फराह ने विकी की फ्रेंड्स वाली स्टोरी को रिपोस्ट करते हुए लिखा है, या दैट्स योर स्टोरी. लगता है फराह उनको टॉन्ट कर रही हैं, क्योंकि जब विकी और कटरीना के रिलेशनशिप के बारे में किसी को नहीं पता था तो सिर्फ गुड फ्रेंड्स होने की बातें सामने आती थी। अब तीनों का ये मजाकिया अंदाज देखकर लोग काफी ज्यादा रिएक्शन दे रहे हैं और इसके साथ ही सोशल मीडिया पर उनकी ये स्टोरीज छाई हुई हैं और साथ ही फैंस भी काफी चुटकी ले रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप भी हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा कटरीना, विक्की और फराह के इस मजेदार ट्रायो पर आपका क्या कहना है। इसके साथ ही अगर अभी आपने FilmiBeat को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से FilmiBeat को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप ये video Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिएगा।